चेहरे को वॉश करके दिखा रही हूँ, कोई मेकअप नहीं, कोई हाइलाइटर नहीं, ओनली काजल लिपस्टिक। वॉश करने के बाद भी स्किन ग्लो कर रहा है, आपका भी कर सकता है अगर आप में ये मेरा वन मंथ का स्किन केयर रूटीन फॉलो करते हैं। इसमें हम विदाउट मेकअप चेहरे के कट्स बनाए रखने के लिए ट्रिक देखेंगे, कोलेजन बनाने वाला हेल्दी ड्रिंक देखेंगे, टैनिंग को दूर करने वाला, स्किन ग्लो बढ़ाने वाला पानी देखेंगे जो आपके पिंपल्स, पिगमेंटेशन के दाग को भी मिटाएगा। किचन के काम करते करते स्किन केयर किस प्रकार से रख सकते हैं वो भी देखेंगे अगर आप ये ठीक से वन मंथ का स्किन केयर रूटीन फॉलो करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करें। हमारे घर में कोई भी पार्टी फंक्शन होता है, शादी होती है, तो सबसे पहले हम शॉपिंग करने बाहर निकल जाते हैं। बाहर का जो क्लाइमेट होता है हमारे स्किन को टैन कर देता है। टैनिंग को मिटाने के लिए, झुर्रियों को कम करने के लिए, आंखों के नीचे जो डार्क सर्कल होते हैं उसे मिटाने के लिए बिल्कुल सिंपल सा घरेलू एक मास्क बनाएंगे। सारी चीज़ें हमारे किचन में ही अवेलेबल है। दो स्पून दही लेना है, उसमें आधा स्पून अजवाइन का फाइन पिसा हुआ पाउडर ऐड कर देंगे, आधा स्पून सौंफ का बारीक पिसा हुआ पाउडर ऐड करेंगे। तीनों चीज़ों को अच्छे से फेंट लेना है, थोड़ा सा उंगलियों में लेना है और पूरे चेहरे पर स्प्रेड कर लेना है। हल्के हल्के दो मिनट का मसाज देंगे, फिर एज अ मास्क इसे पूरे चेहरे पर लगा के रखना है ट्वेंटी मिनट्स के लिए। ट्वेंटी मिनट्स के बाद इसे नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। वीक में टू टू थ्री टाइम अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो आपके स्किन में बेहद फ़र्क नज़र आएगा कुछ ही दिनों में। वन मंथ तक रेगुलर ये प्रोसेस करनी है, वीक में तीन टाइम इसे यूज़ करें, अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। टिप नंबर टू, ये पानी जो आप देख रहे हैं ये कोई मामूली सा पानी नहीं है। ये हमारे स्किन को हमेशा यंग बना के रखने में और कोलेजन को बढ़ाने में हेल्प करता है। इसे वीक में दो दिन पीना है और रेगुलर वन मंथ तक ये प्रोसेस कंटिन्यू करनी है। इसे बनाने के लिए एक गिलास पानी उबालना है, उसमें चार से पाँच तुलसी के पत्ते ऐड करने हैं। तुलसी के पत्ते में ढेर सारा एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाए जाते हैं, एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं जो हमारे स्किन पर पिंपल्स नहीं आने देता, दाग मिटाने में हेल्प करता है, स्किन ग्लो को बढ़ाता है। सेकेंड इंग्रेडिएंट, हम इसमें आधा स्पून सौंफ ऐड करेंगे। सौंफ में भी ढेर सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है, पोटेशियम, कैल्शियम, जिंक, आयरन पाया जाता है जो आंखों के नीचे काले घेरे, सेल डैमेज, झुर्रियाँ कम करने में बेहद फायदेमंद होता है। थर्ड इंग्रेडिएंट, हम इसमें एक पिंच हल्दी ऐड करेंगे। हल्दी में करक्यूमिन तत्व पाया जाता है जो हमारे स्किन को डैमेज करने वाले जो फ्री रेडिकल्स होते हैं उसे बचाने का काम करती है और इसके साथ ही ये हमारे स्किन ग्लो बढ़ाने में, स्किन को अंदर से रिपेयर करने में हेल्प करती है। इसे दो बाफ आने तक उबाल लेना है, फिर छान लेना है। रात में सोने से पाँच मिनट पहले आप ये ड्रिंक पी सकते हैं या फिर मॉर्निंग में खाली पेट भी पी सकते हैं। थर्ड टिप स्पेशली उनके लिए जिनके आंखों के नीचे काफ़ी डार्क सर्कल होते हैं और पिगमेंटेशन के दाग आ जाते हैं, पिंपल्स के बाद जो दाग छूटते हैं उसे मिटाने के लिए ये टिप काफ़ी हेल्पफुल होगी। उसके लिए एक आलू लेना है, उसे आधा कट कर लेना है और फोक की मदद से इसमें होल बना लेने हैं ताकि आलू का जो रस होता है वो बाहर निकल आता है।
इसमें एक स्पून शहद ऐड कर देना है और दो तीन बूंदे लेमन का रस ऐड करेंगे और सर्कुलर मोशन में इसे पूरे चेहरे पर रब करना है। आंखों के नीचे थोड़ा सा ज़्यादा टाइम देंगे और हल्के हल्के इसमें मसाज देना है। पाँच मिनट का मसाज पूरे चेहरे पर और आंखों के नीचे बिल्कुल हल्के हल्के सॉफ्टली इसे मसाज देना है। अगर आप रेगुलर वीक में तीन दिन ये प्रोसेस करते हैं तो आपके आंखों के नीचे के डार्क सर्कल मिटाने में ये टिप बेहद फ़ायदेमंद होगी। फोर्थ टिप में हम एक स्पेशल जूस देखेंगे जो मेरा फेवरेट है। मैं हमेशा वीक में तीन से चार टाइम बनाकर ब्रेकफास्ट के हाफ आवर के बाद ज़रूर पीती हूँ। आप भी अगर इसे पीते हैं तो स्किन काफ़ी सॉफ्ट मुलायम होती है, स्किन ग्लो बढ़ता है। हमारा कलर कोई भी हो लेकिन ग्लो करने वाली स्किन होती है तो उसका इफेक्ट अलग ही होता है। इसे बनाने के लिए हमें कुछ खीरे के स्लाइसेस लेने हैं, कुछ टोमेटो का स्लाइसेस, कुछ कैरेट के स्लाइसेस लेंगे और थोड़ा सा चुकंदर लेंगे। चुकंदर ज़्यादा नहीं लेना है, बिल्कुल दो तीन स्लाइसेस इसमें ऐड कर देने हैं। मिक्सी जार में इसे ऐड करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका जूस बना लेंगे और ब्रेकफास्ट के हाफ आवर के बाद वीक में तीन से चार टाइम इसे ज़रूर पिए। आपका स्किन काफ़ी मुलायम सॉफ्ट होगा। अंदर से जो जलन होती है स्किन की उसे मिटाने में रेडनेस कम करती है और स्किन ग्लो बढ़ाता है। फिफ्थ टिप, विदाउट मेकअप चेहरे के कट्स बनाए रखने के लिए रात में सोने से पाँच मिनट पहले सिंपल सा एक मिनट का मसाज हम चेहरे पर देंगे। ये जो मसाज होगा वो हमारे रिंकल्स फाइन लाइन को मिटाएगा और चेहरे के कट्स उभर कर आएंगे। सबसे पहले चेहरे को क्लीन कर लेना है, फेस वॉश कर लेना है, दोनों हाथों में मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना है, उंगलियों के बोन्स में हमें मॉइस्चराइज़र अच्छे से अप्लाई कर लेना है और मिडल फिंगर और इंडेक्स फिंगर का हुक बनाएंगे। सेंटर में इस प्रकार से जॉ लाइन पर हमें रखना है और ऊपर की ओर इस, इस तरह से हमें कानों की तरफ इसे मसाज देना है। टेन टाइम रिपीट करना है, हमारी जॉ लाइन अट्रैक्टिव बनेगी। सेकेंड मसाज नोज़ को अट्रैक्टिव बनाने के लिए दोनों फिंगर्स का सेम हुक बनाना है और नोज़ पर इस प्रकार से ऊपर की ओर लेना है। नोज़ काफ़ी अट्रैक्टिव बनेगा, टेन टाइम रिपीट करना है। थर्ड मसाज हमारे चिक्स के लिए, एक हाथ से नोज़ को पकड़ेंगे और दूसरे हाथ से दोनों फिंगर्स का इस प्रकार से मूवमेंट करेंगे। यहाँ पर प्रेशर देना है, ये प्रेशर पॉइंट है, दूसरा प्रेशर पॉइंट सेंटर में यहाँ पर, तीसरा ऊपर की ओर। इस प्रकार से ये प्रोसेस भी फाइव टाइम रिपीट करना है। फोर्थ मसाज हमारे आंखों के नीचे जो डार्क सर्कल आते हैं उसे मिटाने के लिए हल्के हल्के दोनों आंखों के नीचे मसाज देना है एक मिनट के लिए। उसके बाद प्रेशर पॉइंट प्रेस करने हैं, एक प्रेशर पॉइंट यहाँ पर थ्री सेकेंड काउंट करना है, फिर सेंटर में, फिर साइड में थ्री थ्री सेकेंड काउंट करेंगे। इस प्रकार से ये मसाज होगा। लास्ट मसाज हमारे फोरहेड के रिंकल्स फाइन लाइन को मिटाने के लिए हमारे फिंगर्स के जो बोन्स है इसे एक हाथ से या दोनों हाथ से भी इस प्रकार से कर सकते हैं। ये आपके स्ट्रेस को, थकान को भी मिटाएगा। Last tip, every day thirty minute का वॉक ज़रूर होना चाहिए। कोई भी exercise, cycling, walking, skipping, anything.
बस एक बात को ध्यान में रखना है कि स्किन से पसीना निकलना चाहिए। पसीना आता है तो सारी गंदगी बाहर निकल जाती है। थकान के कारण अच्छे से नींद भी आती है। नींद भी इंपॉर्टेंट होती है हमारे स्किन ग्लो के लिए। आप अच्छे से नींद लेंगे तो रात में नींद में आपकी स्किन अंदर से रिपेयर होगी, स्किन ग्लो बढ़ेगा। बस ये अगर टिप्स आप वन मंथ तक फॉलो करते हैं तो आपका स्किन ग्लो बढ़ाने में, स्किन से जुड़े तमाम प्रॉब्लम्स क्लियर करने में अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर आप ये मेरा वन मंथ का पैकेज लेते हैं, इसे ठीक से फॉलो करते हैं तो मुझे ज़रूर बताना है। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, हेल्दी रहे। Thank you so much.